हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं कडा परशाद और आठे का हलबा कडा परशाद बनाने के लिए हमें चार इंग्रीडियंट्स की जुरत पड़ेगी जो की हैं एक कड़ोरी घी एक कड़ोरी शुगर एक कड़ोरी आठा और दो कड़ोरी पानी चलिए अब बनाते हैं कडा परशाद सबसे पहले एक कड़ाई के नीचे गयस चला ले और इसको गरम कर ले गरम होते ही इसमें डालेंगे देसी घी और घी को हलका गरम होने देंगे और जैसे ही घी थोड़ा गरम हो जाए इसमें डालेंगे आठा आठा डालके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आज पे भूनना शुरू कर देंगे कड़ा परशाद बनाते हुए दो इंपोर्टेंट बातों को ध्यान रखना है अगर आप चाहते हैं कि आपका कड़ा जाफिर आठे का हलबा बिल्कुल वैसा बने जैसा गुर्द्वारस साहिब में मिलता है तो आपको ध्यान देना है कि इसमें जो आप आठा यूज करोग जैसे मैंने बताया कि एक कटोरी आठा एक कटोरी शुगर और एक कटोरी गी और उसमें दो कटोरी पानी होना जरूरी है दीरे दीरे चलाते हुए बुनेंगे जब तक ये बिस्किट के ब्राउं कलर जैसा ना हो जाए मीन्वाइल मैंने साइड में पानी को गरम करने रख है जिसमें एक कटोरी शुगर डाल दी है ता जो वह गुल जाए उसमें और परशाद में कोई दाना नहीं आए शुगर का अब ये आटे का रंग ब्राउन होना शुरू हो गया है अब हमें इसे सिम गैस पे थोड़ा बूनते हुए चलाते हुए बूनते रहना है और जैसे ही इसका कलर ब्राउं हो जाए ब्राउं बिस्किट के कलर का हो जाए तब हमने जो पानी बोईल किया है जो शुगर का बना रखा है उसको इसमें एड कर देना है और पानी को एड करते हुए ध्यान देना है कि थोड़ा पीछे से होके डाले ता जो छीटे आपके उपर ना आए अब हमें अच्छे से mix कर देना है और धीरे-धीरे mix करते हुए इसको भूनना है हमें इसको तब तक भूनना है कि घी जो है side से निकलने लग जाए और कडापरशाद जो है वो कडाई को छोड़ने लग छोड़ दे कडापरशाद बचपन से ही मेरी life का important हिस्सा रहा है जब भी हमारे घर में कोई special location होती थी तो मेरी ममी कडापरशाद बनाती थी आज मैं अपनी YouTube चैनल के लिए पहली वीडियो बना रही हूँ तो पहली वीडियो तो मुझे लगा कि मुझे कडापरशाद ही बनाना चाहिए इसी के साथ हमारा कडापरशाद रेडी है अब बस एक मिनट तक इसको चलाते रहें देखिए घी ने साइट से छोड़ना शुरू कर दिया और परशाद ने कडाई को चोड़ना शुरू कर दिया है एक मिनट और कर और चलाते हुए इसको कुख करेंगे के साथ कडापरशाद बन के तयार हो गया है और अब आप गैस बन कर दें और परशाद रेडी टू सर्व है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब करें और शेयर करें लाइक करें थैंक यू